अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे आधा कप दूध से बहुत ही मज़े की मिठाई। बहुत ही ज़्यादा जल्दी बन के तैयार होती है ये। एक बार इसे बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आएगी और रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना ना भूलिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इस मिठाई को बनाने के लिए हम सबसे पहले एक पैन लेंगे। अभी हमने गैस का फ्लेम ऑन नहीं किया है। अब इसमें हम आधा कप दूध डालेंगे, यानी 100 एम एल के करीब हम दूध डालेंगे इसमें। एक चौथाई कप हम इसमें चीनी डालेंगे, यानी चार बड़े चम्मच इसमें हम चीनी लेंगे। आप चाहे तो चीनी को पीस भी सकते हैं या पीसी हुई चीनी का इस्तेमाल कर सकते हैं। और एक कप इसमें हम मिल्क पाउडर लेंगे। ये डेयरी वाइटनर नहीं है, ये स्किम्ड मिल्क पाउडर है जो ईज़िली ऑनलाइन या आप किसी दुकान से ले सकते हैं। इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तब हम गैस का फ्लेम ऑन करेंगे, वरना ये नीचे से लगना शुरू हो जाएगा। अब हम गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे और इसे हम लगातार चलाते हुए इकट्ठा कर लेंगे जब तक ये गाढ़ा नहीं हो जाता है। और लगातार इसे हम चलाएंगे वरना ये नीचे से लगना शुरू हो जाएगा। और एक टीस्पून इसमें हम घी डाल लेंगे, तो घी डालने से ये नीचे से लगेगा नहीं। आप चाहे तो इसमें थोड़ी सी मलाई भी ऐड कर सकते हैं घी की जगह। दो से तीन बड़े चम्मच आप इसमें मलाई भी डाल सकते हैं घी की जगह। और इसे लगातार अब हम इसे चलाएंगे। ये देखिए दूध अब इकट्ठा होना शुरू हो गया है और इसे हमें लगातार जब तक चलाना है जब तक ये इकट्ठा ना होने लगे। और ये प्रोसेस बहुत ही जल्दी हो जाता है। तो दूध की क्वांटिटी अगर आप सही डालते हैं तो ये बहुत ही जल्दी हो जाएगा। तो ये देखिए गाढ़ा होने लगेगा, बस एक मिनट, एक से दो मिनट ही लगता है इसे जल्दी से इकट्ठा होने में। तो शुरू में आप हाई फ्लेम पे इसे करिएगा। अब इसका फ्लेम हम लो कर देते हैं वरना ये नीचे से लगना शुरू हो जाएगा। तो ये देखिए इकट्ठा होने लगा। अब हम मीडियम या लो फ्लेम कर देंगे ताकि ये नीचे से जले ना। दूध का मिक्सचर ये इकट्ठा होने लगा है और बस अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको निकाल लेंगे हम किसी प्लेट में। ये दूध का मिक्सचर बहुत ज़्यादा गीला नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से हमें रखना है इसका मिक्सचर। इसको हम रूम टेम्परेचर या फ्रीज़ में ठंडा कर लेंगे। और ये देखिए अब ये ठंडा हो चुका है, अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम हाथ से मसल के इसको मुलायम कर लेंगे। और ये हमने इसको रोल कर लिया है इस तरह से। अगर ये बहुत ज़्यादा मिक्सचर ये गीला होगा, अच्छे से सेट नहीं होगा तो यह आपके हाथ में ये चिपकेगा। तो अच्छे से ठंडा होने देंगे हम इसे।
अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा ये सिल्वर का वरक लगाएंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो लगा सकते हैं। इसे लगाने के बाद हम इसे फ्रीज़ में रख देंगे ठंडा होने के लिए, ताकि कटिंग करने के बाद ये आसानी से ये कट हो जाए। तो इसको हमने फ्रीज़ में रख दिया, अच्छे से ठंडा हो चुका है, अब अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसको हम कट कर लेते हैं। इस तरह से हमें कट करना है। तो अपने मन चाहे साइज़ में आप इसको काट सकते हैं। ये लीजिए, ये हमारी मिठाई बनके झटपट से तैयार है। तो इसे एक बार बना के ज़रूर ट्राई करिएगा। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।